Hello friends, welcome to my channel. आज हम मटर मसाला बनाएँगे। इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो बारीक कटे हुए प्याज लिए हैं, दो टमाटर को पीस के उसकी प्योरी बना ली, एक कटोरी मटर ली है, तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्चें, बारीक कटा हुआ हरा धनिया और अदरक लहसुन का पेस्ट। मसाले में राई, जीरा, धनिया पाउडर, नमक, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी, गरम मसाला। यहाँ पे साबुत मसाले में मैंने तेज पत्ता, लौंग, काली मिर्ची और दो लाल मिर्ची ली है। यहाँ पे मैंने कसूरी मेथी ली है। सबसे पहले एक पैन में तेल गरम करेंगे, इसमें हम अपने सूखे मसाले डालेंगे। छोटा चम्मच राई डालेंगे, छोटा चम्मच जीरा। अच्छे से मिक्स करेंगे इसे हम। इसमें हम बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। बारीक कटी हुई हरी मिर्चें, अदरक लहसुन का पेस्ट, सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। प्याज अब हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें टमाटर का पेस्ट डालेंगे। इसमें नमक डालेंगे, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, सारे मसाले को अच्छे से मिक्स करेंगे हम और इसको हमें अच्छे से भुनना है। ये हमारा मसाला अब ऑलमोस्ट अच्छे से भुन चुका है। इसमें अब हम मटर डालेंगे।
इसमें आधा कटोरी पानी डालेंगे। अब इसे हमें ढक के 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाना है। अब ये सब्ज़ी हमारी अच्छे से रेडी हो चुकी है। इसमें हम गरम मसाला डालेंगे, कसूरी मेथी, अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे हम। तेज पत्ते को निकाल देंगे। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। ये अब हमारी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे।